दोस्तों नमस्कार टीवी इन इडिया के इस खास बुलेटीन टॉप टेन में आपका बहुत बहुत स्वागत है के बीच बिभिन मुद्दों पर चर्चा होगी पी-म ने कहा कि बंगला देश के साथ भारत के गहरे सांस्कृतिक और लोगों से संबंध है बारत के राश्पती रामनात कोबिंद को अस्पताल में भरती होना पड़ा है खबर है कि उन्हें सीने में दर्द के बाद दिली के आर्मिया हस्पिटल में भरती कराया गया है डाक्टरों की कई टीम उनकी सेहत की निगरानी में लगी हुई है फिलाल उनकी हालत ठीक है जम्मू कस्मीर के लेटिनेंट गवर्नर मनोश चिना ने हर पंचायत को एक एक करोड की आर्थिक मदद की घोशना की है इसके साथ ये डीडीसी अध्यक्षों को 25-25 लाख रुपए दिये जाएंगे बताता है कि इससे पहले पंचायतों को 50 लाख रुपए बजट दिये जा रहे थे पहली बार विकास के लिए निधी बढ़ाई गई है एलजी मनोश चिना ने कहा कि जम्मू कस्मीर को एक दस्मलव सुन्य एक लाख करोड की तुनला में इस बार एक दस्मलव सुन्य आठ लाख करोड का बजट मिला है ग्रामिड विकास, शिक्षा, पेजल, आवास और सहरी विकास सडकों और बागवानी जैसे चेत्रों के बजट में इस बार ब्रिधी की गई है नए क्रशी कानून के खिलाब किसानों की ओर से आहूद भारत बंद को देखते हुए कई एहत्याती कदम उठाए गए है संजुक्त किसान मोर्चे का नुसार या बंद साम 6 बज़े तक चलेगा बताद है कि किसान अंदोलन के चार महीने पूरे होने पर दिल्ली की तीन सिमाओं सिंदू, गाजीपूर और टीकरी पर भारत बंद का एलान किया गया था मुंबई के भांडू पे सित माल में लगी आग से दस लोगों की मौत हो गई है जबकि दरजनों लोग जुलस के हैं मिली जानकारी के नुसार इस माल में कोरोना अस्पताल बनाया गया था जहां 76 मरीज मौजूद थे इन में से 70 मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया आज दोपर इस हादसे का जाजाले ने खुद महराष्ट के मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे भी पहुंचे उन्होंने उच्चा अधिकारियों से घटना की जानकारी लेने के बाद कहा कि घटना की जाच होगी और जो भी दोसी होगा उसके खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी ISS सूटिंग वर्ल कप में भारती खिलाडी चिंकी यादों ने दूसरा गोल्ड मेडल जीता है वहीं मनु भाकर ने तीसरा गोल्ड जीतने में सफलता पाई है वर्ल कप के साथमे दिन 25 मिटर पिस्टल विमेंस टीम इवेंट में भारत की चिंकी यादों राही सरनुबत और मनु भाकर की टीम ने फाइनल में पूलेंड को 17-7 सहरा कर गोल्ड जीता चिंकी ने इससे पहले 25 मिटर पिस्टल विमेंस इंडिजुवल इवेंट में गोल जीता था वहीं मनु इससे पहले 10 मिटर एयर पिस्टल विमेंस टीम इवेंट और 10 मिटर एयर पिस्टल मिक्स्ट इवेंट में स्वर्ण पदक जीत चुकी है भारत में अब तक साड़े पांच करोड से ज़्यादा नागरिकों को कोरोना का टीका लग चुका है कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए वैक्सिनेशन को और तेज कर दिया गया है बीते 24 गंटे में भारत में 69,118 नए मरीज भी ले और 257 की मौत हुई महाराष्ट में कोरोना की हलत सबसे ज़्यादा खराब है यहाँ 24 गंटे में 36,000 नए मरीजियों का पता चला है जो कोरोना का बड़ा अल्टिमेटम है मुंबई में 24 गंटों में रिकार्ड 5,504 मरीजियों का पता चला है मुंबई में महामारी की शुरुआत के बाद दैनिक मामलों में सबसे बड़ी संख्याजी से देखते हुए मुंबई में दुबारा लॉकडाउन की आशंका बढ़ गई है आज देश में तेल की कीमतों में थोड़ी रहत नजर आई मिली जानकारी के मुताबिक डीजल दरों में 20 पैसे की कमी वहीं पेट्रोल कीमतों में अधिक्तम 21 पैसे की कटाउती भी है देश के चार महानगरों में पेट्रोल डीजल की कीमत की बात करें तो दिल्ली में डीजल 81 रुपे 10 पैसे पेट्रोल 90 रुपे 78 पैसे महाराष्ट में कोरोना के मामले काफी तेजी से बढ़ रहे है इससे पहले सी या मुद्ध ठाकरे भी हिदायत दे चुके हैं कि अगर कोरोना गाइड लाइन्स का पालन नहीं होता है तो महाराष्ट में मजबूरन लॉक डाउन लगाना पड़ेगा नविम भई में परियाबरान के नुकसान का एक नया वीडियो सामने आया है यह वीडियो यहां के खुबसूरत पहाड़ी पार्शे खिल पर आग जनी का है सूचना के मुताबिक इस पहाड़ी पर बिती रात को आग लगाई गई थी जिसमें हजारों हरियल पेड और खुबसूरत ज़ाणिया जलकर स्वाहा हो गई सुत्रों की माना है तो बारा घंटे गुजरने के बाद भी परियावरण को नश्ट कर रही साग को बुझाने के लिए प्रश्रासन द्वरा कोई कोसिस नहीं की जा रही है नविम्भाई कांग्रेस के 26 पदाधिकारियों ने आज जिलाद्यक्ष के रवईये पर नाराजगी जताते हुए अपना सामुहे के स्थीपा दे दिया प्रदेश आलाकमान को अपना लिखित त्याग पत्र सोपने वाले पदाधिकारियों में दीघा के ब्लॉक अध्यक्ष दुर्ग विजय पाल, जिला उपाध्यक्ष त्रिकुनी इतिवारी उपाध्यक्ष बियार साउले समेत 23 पदाधिकारियों का समावेस है नाराज पताधिकारियों ने कहा के जिला ध्यक्ष अनिलकुसिक और दूसरे सानीनेता पार्टी की बजाय सिर्फ अपना और अपने रिस्तेदारों के फायदे के लिए काम कर रहे है इसलिए उन्होंने पार्टी छोड़ने का फैसला किया मानगरपाली का चुनाओं से ठीक पहले इस तरह के सामोहिक स्तीफे को नईमभई कांग्रेस के लिए जोर का जटका माना जा रहा है आज के टॉप 10 बुलेटीन में बस इतना ही देखते रहे है टीवी वन इंडिया खबरों का ने अड़्डा नमस्कार